Hi everyone, the food files में आज बनने जा रहा है भटूरे, छोले वाले भटू, भटूरे, बिल्कुल creamy और सॉफ्ट और टेस्टी। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से इसे बनाया जाता है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से करें। तो चलिए बनाते हैं ये चटपटा सा छोले। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है जिसमें मैंने mustard oil one by four cup मैंने ऐड किया है। अब इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। ज़ीरा है हाफ़ टी स्पून, बड़ी इलायची वन पीस, छोटी इलायची टू पीस, लौंग दो पीस, दालचीनी एक पीस। अब ये थोड़ा सा सीजर जैसे हो जाएगा उस स्टेज पे यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे अच्छे से इसकी भुनाई कर लेंगे इन सारी मसालों के साथ, ताकि अच्छा सा फ्लेवर एक्टिवेट हो जाए। और अब यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे दो प्याज की प्यूरी यानी कि पेस्ट मैंने ऐड किया है। आप चाहे तो ग्रेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पेस्ट डालने का रीज़न ये है कि ये बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आएगा, इसका creamy टेक्सचर आएगा और इसका कलर चेंज होने तक इसको भी अच्छे से भून लेंगे। देखिए बहुत अच्छा सा कलर चेंज हो गया है। अब इस स्टेज पे मसाले ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून, मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भी मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए उसके बाद ही ऐड करेंगे यहाँ पर टमाटर। मैंने मैंने दो टमाटर लिया था जिसकी प्यूरी मैंने बना ली है और इसे इसमें ऐड कर देंगे और इसके साथ मिक्स करते हुए इसे भी अच्छे से भुनाई करेंगे और इसके साथ ऐड करेंगे नमक। मैंने वन टीस्पून ऐड किया है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। और अभी इन सारी चीज़ों को अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से भुनाई हो जाए जब तक कि ऑयल जो है बिल्कुल सरफेस पे नहीं आ जाता है। ये देखिए बहुत अच्छा सा ये भुनाई हो चुका है, बिल्कुल अच्छे से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। और अब यहाँ पे देखिए हरी मिर्च मैंने दो पीस ऐड किया है और अब कसूरी मेथी वन टीस्पून ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स मिक्स कर लेंगे। और अब यहाँ पे देखिए काबुली चना मैंने लिया है एक बॉल, जिसे रात भर मैंने सोख करके रखा था, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इसमें डाल देंगे और इसे भी दो मिनट इसे भी मसालों के साथ इसे भी अच्छे से भून लेंगे ताकि दो मिनट में इसका जो है कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है और अच्छा सा फ्लेवर आता है। इस तरीके से अगर बनाएँगे तो बहुत ही बढ़िया और टेस्टी एकदम बिल्कुल creamy आपका छोला जो है बिल्कुल तैयार होगा। इस तरीके से आप ये देखिए इस तरीके से आप भूनते हुए चले जाए। अब दो मिनट हो चुके हैं और अब देखिए यहाँ पर आप पानी ऐड करेंगे इसमें। पानी यहाँ पर मैंने अभी वन कप यूज़ किया है। और अब यहाँ पर देखिए मैंने चाय पत्ती जो है इसका कलर अच्छा सा कलर लाने के लिए यहाँ पर एक चम्मच मैंने चाय पत्ती को पानी में उबाल लिया था और स्टेनर से इसे छान करके इसमें डाल देंगे। इससे जो है बहुत बढ़िया सा कलर आ जाता है। आप इसके जगह पर जो है आंवला पाउडर या आंवला भी आप डाल सकते हैं। और अब इसकी लिड लगा देंगे और इसे चार विसिल लगा देते हैं तब तक कि जब तक कि ये मैशी मतलब नहीं हो जाता, उबाल नहीं आ जाता अच्छा से। अब यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा सा ये कुक हो चुका है। अब इस कुकर जो है मैं खोल के आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर भी आया है। देखिए ऑयल जो है बिल्कुल सरफेस पे आ गया है, बिल्कुल ऊपर आ गया है और इसका टेक्सचर देख सकते हैं। और अब यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे हाफ टी स्पून और फ्रेश धनिया के लीफ ऐड करेंगे और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप कितना बढ़िया हुआ है, ये बना है, खुशबू भी इतनी अच्छी आ रही है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा मैशी हो गया है। आप भटूरे के साथ खा सकते हैं, पूड़ी के साथ खा सकते हैं, चपाती के साथ खा सकते हैं, कुलचे के साथ खा सकते हैं। आप किसी भी चीज़ के साथ इसे इंजॉय कर लें और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप पानी ऐड कर लें, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उतना आप इसमें डाल दें। देखिए और इसे एक उबाल लगा लें, इस तरीके से देख सकते हैं आप। आई होप कि मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक करें। अब यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला यूज़ किया है, अगर आपको लाइक करते हैं तो डालें, नहीं तो कोई बात नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.